जेहिन स्वागत आपका आपके अपने चैनल SK Fire Study Guide में आज हम जानेंगे फायर की गाड़ी जिसे TFF Truck Firefighting कहते हैं उसमें इस्तमाल होने वाले महत्वपून गेज के विशे में चैनल पर जो नई है वो चैनल को लाइक शेर और सबस्क्राइब पर ना भूलें नीचे रेड कलर म सबस्क्राइब लिखाया उस पर क्रपया क्लिक करें पॉंप में लगी गेज जो की पानी का प्रेशर पानी खीचने की संता इंजन का टेंपरेचर गाड़ी में डीजल कितना है आधी दरसाती है उनके विशे में जानेंगे टाइप ओप गेज गेज के परकार पहला परेशर गेज यह गेज, आउटलेट डिलिवरी से निकलने वाले पानी के प्रेशर को दरसाता है इसमें positive प्रेशर ही दरसा आ जाता है यहनि जब गाड़ी के प्रेशर दिया जाएगा और गाड़ी के प्रेशर से जब पानी चलेगा तो यह सूंई निडल इस साइड रिस साथ ऐसे चलेगी यह 50 पॉंट, 100 पॉंट, 500 पॉंट, 50 पॉंट पे जाएगा जब उस टैम साड़े तीन बार का प्रेसर आजाएगा, 100 पे जाएगा जब साथ बार का प्रेसर चला जाएगा, इसमें एक यी निडल होती है, प्रेसर के अनुशारी ये निडल इधर से इधर चलती जाएगी इसे हम प्रेसर गेज कहते हैं आग आता है वैक्यूम गेज वैक्यूम गेज के अंदर नेगेटिव मार्किंग होती है जैसे नेगेटिव ये दिखाई की है इसे भी में नेगेटिव होती है क्योंकि जब pump पानी को शक करता है तब vacuum gauge से ही पता चलता है कि यह कितना पानी उठा रहा है इस gauge में शक करने की समता दर्शाई जाती है शक करने यानि चूस पैदा करने की समता इसमें दर्शाई जाती है यह कितने gauge पर cm2 से पानी उठा रहा है या चूस पैदा कर रहा है शीज में दिखायी जाती है जिसमें प्रेसर 250 गेज और क्पाउंड गेज नहीं होता इन दोनों का यह से दिखा कर रहा है या यह नीडल एटल अगर से जाएगी तो ये कितनी गहराई से पानी उठा रही है ये दरसाएगी या कितना वैकूम बना रही है वो चीज दरसाएगी साइड और अगर ये इस साइड जाएगी तो ये कितने प्रेसर से पानी आगे दिया जा रहा है वो चीज दरसाएगी ये Gais, ब्रेशर गेज और वैकुम गेज, दोनों गेजों का कारिया अकेला करता है इसमें सक करने की समधा और कितने ब्रेशर से पानी दिया जा रहा है दोनों दिखाए जाते हैं जब पॉंप से पानी किसी दूसरी जिए ज़े दिया जाता है बगब प्राइमिंग की है तब यह Pixar gauge के रूम में करिये करता है और जब पॉंप P Ballipping किया जाता है तब Vecum gauge के रूम में करिये करता है Relay system में compound gauge के बहुत महत्तों करिये होता है क्योंकि उसमें जितना पानी पीछे से आ रहा होता है उतना ही आगे देना होता है इसलिए ऐसे समय में compound gauge की needle zero पर होने चाहिए यानि जितना पानी आ रहा है उतना ही आगे बेजा जा रहा है यानि जैसे हमारे पास पानी आ रहा है 10 kg पर cm2 के हिसाब से और हम अमने उसको कितना देना है 10 kg पर cm2 के हिसाब से में इस पानी को आगे देना है तो यह needle जब हम जितना ले रहे हैं उतना ही आगे दे रहे हैं तो यह automatically यहाँ पर zero पर आ जाएगे और यह zero पर ही होने चाहिए अगर हम 10 ले रहे हैं और 15 दे रहे हैं तो हमारे TFF के अंदर पानी नहीं बचेगा तो इसलिए हम जीतना ले रहे हैं उससे कम दे सकते हैं उससे ज्यादा नहीं यह दूसरे compound gauge में बिल्कुल clear दिखाई दे रहा है यह zero से इस side का area vacuum बनाने वाला area है जो यह सामने पिक्टर में लिखा हुआ है vacuum यह minus में होता है और यह area pressure का होता है zero से आगे आगे next है oil gauge pump में oil की मात्रा और oil के pressure को दरसाती है इसमें भी एक नीडल होती है जैसे जैसे oil का pressure बढ़ेगा उस हिसाब से नीडल आगे जाती जाए आगे बैटरी gauge बैटरी चार्ज हो रही है या नहीं और बैटरी कितनी चार्ज है यह सभी इस गेज में दरसा जाता है जैसे minus plus दिया गया है यहां पर बैटरी लो उसके बाद यहां पर आ जाती है यह नीडल तो यह बैटरी फूल हो जाती है आगे आता temperature gauge इस gauge में भी एक नीडल होती है और यह इस परकार क होता है इसमें engine के temperature को यह दरसाती है अगर temperature ज्यादा हो रहा है तो हमारे को idea हो जाता है कि इसमें cooling system चालू है या नहीं है वो इसी gauge से हमारे को पता लगता है या किसी कार्ण से engine heat पकड़ रहा है तो उसका भी हमें इसी meter से पता चल जाता है आगे नेश्ट आता है fuel gauge गाड में इस्तिमाल होने वाले महत्पून के जो के विशे में जाना आसा है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर आपका कोई comment है तो comment box में डाले दन्यवाद